Students, welcome back to Simply Tutor classes. As in the last class we covered our topic economies of scale. आज की क्लास में हम पढ़ेंगे टॉपिक जिसका नाम है Diseconomies of Scale. जैसा कि हमने बात करी थी कि जैसे ही अ, कोई भी लार्ज स्केल जो फॉर्म होती है वो जैसे जैसे अपना प्रोडक्शन बढ़ाती है तो पर यूनिट कॉस्ट कम हो जाती है, जिसे हमने क्या नाम दिया था, इकोनॉमी ऑफ स्केल का। Diseconomies of Scale क्या बताती है कि जब एक लिमिट से ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ा दी जाए, मतलब आपने लिमिट क्रॉस कर दी है, उससे ज़्यादा आपने प्रोडक्शन बढ़ा दी, तो उसका रिज़ल्ट क्या होगा? उसका रिज़ल्ट होगा कि आपकी पर यूनिट कॉस्ट कम होने की बजाय पर यूनिट कॉस्ट बढ़ जाएगी, जिसे क्या बोला जाता है, Diseconomies of Scale. मैंने आपको एक लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन बताया था। शॉर्ट रन के अंदर जो लॉ हमारी प्रोडक्शन की यूज़ होती है, हमने उसमें बात की थी कि हम जैसे जैसे अपनी इनपुट बढ़ाते हैं तो एक लेवल तक हमारी प्रोडक्शन या आउटपुट बोल सकते हैं वो बढ़ती है। एक टाइम ऐसा आता है जब हमारी आउटपुट मैक्सिमम पहुंच जाती है, लेकिन जब हम एक लेवल से ज़्यादा अपनी इनपुट को बढ़ाना शुरू कर दें तो जो हमारी आउटपुट है वो बढ़ने की बजाय कम होना शुरू हो जाती है। तो यही चीज़ हमें Diseconomies of Scale बता रही है कि जब हम एक लेवल से ज़्यादा अपनी प्रोडक्शन को बढ़ा दें तो वहाँ पर पर यूनिट कॉस्ट कम होने की बजाय पर यूनिट कॉस्ट बढ़ना शुरू कर देगी। अब जैसा कि हमने इकोनॉमी ऑफ स्केल को टू कैटेगरी में डिवाइड किया था, एक इंटरनल इकोनॉमी और एक external economy. Similarly, diseconomies are categorized in two part. One is internal diseconomy of scale and second one is external diseconomy of scale. पहले हम पढ़ेंगे इंटरनल Diseconomies of Scale. देखिए, इंटरनल Diseconomies of Scale वाली सिचुएशन कम कब बनेगी, जब एक फर्म अपना प्रोडक्शन बढ़ाता है एक लिमिट से ज़्यादा, ठीक है, वो सिंपल इंटरनल डिसइकोनॉमी होगी कि जब फर्म ने एक लिमिट से ज़्यादा, लिमिट से बढ़कर प्रोडक्शन को इंक्रीज़ कर दिया, तो कई, तो उस केस में क्या होता है कि प्रोडक्शन तो बढ़ा दी पर काम मैनेज नहीं हो पा रहा, एक्टिविटीज़ मैनेज नहीं हो पा रही, क्या पहले करें क्या बाद में करें, कहाँ से रिसोर्सेज आएंगे, कैसे सुपरविज़न होगा, कुछ तय ही नहीं हो पा रहा। तो ऐसे, अ, ऐसे सिचुएशन में Diseconomies of Scale वाली प्रॉब्लम आ जाती है। और जो मेजर इंटरनल डिसइकोनॉमी है वो कौन-कौन सी हैं, उसमें है सबसे पहले मैनेजरियल डिसइकोनॉमी। मैनेजरियल डिसइकोनॉमी का क्या मतलब है, देखिए, जब मैनेजर जो है ना वो अच्छे से सुपरविज़न नहीं संभाल पा रहा, कंट्रोल नहीं कर पा रहा, कोऑर्डिनेट नहीं कर पा रहा टास्क को, क्योंकि काम को बढ़ा दिया गया है, तो उसकी वजह से मैनेजरियल डिसइकोनॉमी आ जाती है। दूसरा होता है फाइनेंशियल डिसइकोनॉमी, कि जब हमारे पास जो फाइनेंस अवेलेबल होता है वो पूरा नहीं होता प्रोडक्शन के स्मूथ रनिंग में। काम तो कर लिया जी, काम तो बढ़ा लिया हमने, लेकिन काम बढ़ाने के लिए जो रिसोर्सेज चाहिए थे उनके लिए पैसा ही नहीं है। अब जब पैसा ही नहीं होगा तो जो प्रॉब्लम क्रिएट होगी वो क्रिएट होगी फाइनेंशियल डिसइकोनॉमी की। एक पॉइंट आता है हमारा टेक्निकल डिसइकोनॉमी। यहाँ पर क्या हम बोलते हैं कि टेक्निकल डिसइकोनॉमी के वजह से यूनिट पर कॉस्ट कम होने के बजाय रैपिडली इंक्रीज होना शुरू कर देती है एक लिमिट से ज़्यादा जब प्रोडक्शन को बढ़ाया जाए। यहाँ पर देखिए, क्योंकि टेक्निकल डिसइकोनॉमी है तो जैसे न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में लेबर को नहीं पता होता कैसे यूज़ करना है, कैसे मशीनरी को ऑन किया जाएगा, तो लेबर सुपरविज़न लगा लीजिए या स्पेशलाइजेशन बना लीजिए, तो लेबर एक टाइम के बाद अपना पूरा एफिशिएंट एफिशिएंटली अपना मतलब फुल देने के लिए रेडी नहीं हो पाती। नेक्स्ट आता है मार्केटिंग डिसइकोनॉमी। यहाँ मार्केटिंग डिसइकोनॉमी का क्या मतलब है? सप्लाई और डिमांड के बीच में मिसमैच हो जाना, जितनी डिमांड है उसके अकॉर्डिंग सप्लाई ना देना, या फिर हो सकता है आपने सब प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा कर दी कि सप्लाई इतनी बढ़ा दी, उतनी डिमांड नहीं है, जिससे कि आपके प्राइजेस नेगेटिवली इम्पैक्ट हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें लेबर डिसइकोनॉमी। आपने प्रोडक्शन तो बढ़ा ली, लेकिन और प्रोडक्शन बढ़ाने के साथ साथ क्या हुआ, लेबर भी आपने बढ़ा ली, भी प्रोडक्शन काम ज़्यादा करना है, एक लेवल से ज़्यादा आपने अपना काम बढ़ा लिया है तो उसके लिए ज़्यादा लेबर की ज़रूरत है, ज़्यादा लेबर की ज़रूरत है तो वही हुआ कि एक दूसरे के ऊपर काम डालना शुरू किया, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन गैप आया और लेबर और मैनेजमेंट के रिलेशंस बिगड़े और इनडायरेक्टली इम्पैक्ट किस पर पड़ेगा, फर्म पर पड़ेगा। तो ये थे हमारे कुछ फैक्टर्स इंटरनल इकोनॉमी के। अब हम बात करते हैं एक्सटर्नल diseconomies of Scale. यहाँ पर क्या है, इंटरनल में एक फॉर्म की बात कर रहे थे, एक्सटर्नल डिसइकोनॉमी की बात करें, when all the firm functioning in an industry experience external diseconomy arise due to expansion beyond the manageable limit. वही डिफरेंस है जो हमारा इकोनॉमी ऑफ स्केल का था, डिसइकोनॉमी का भी, कि इंटरनल डिसइकोनॉमी की बात करें तो हम सिर्फ एक फर्म की बात करते हैं, लेकिन जब हम एक्सटर्नल डिसइकोनॉमी की बात करते हैं तो एक फॉर्म की बात करने की बजाय हम पूरी की पूरी इंडस्ट्री की बात करते हैं और एक इंडस्ट्री के नीचे बहुत सारी फॉर्म्स आती हैं। अगर मेजर एक्सटर्नल डिसइकोनॉमीज की बात करें कि कौन-कौन सी हैं, तो सबसे पहले है डिसइकोनॉमी ऑफ पॉल्यूशन। यहाँ पर क्या है, डिसइकोनॉमी ऑफ पॉल्यूशन का क्या मतलब है कि जो एक इंडस्ट्री होती है, ठीक है, देखिए इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री ने क्या किया है, एक लेवल से ज़्यादा अपनी प्रोडक्शन बढ़ा दिया। प्रोडक्शन बढ़ाने से क्या होगा, ऑब्वियस है धुआँ निकलेगा, मैन्युफैक्चरिंग बढ़ रही है, वाटर जो उनका ये होगा ना ड्रेनेज, वो सारा पानी में मिलेगा, तो नॉइज़ पोल्यूशन होगा, एयर पोल्यूशन होगा, और इसका इम्पैक्ट किसको झेलना पड़ेगा, वहाँ पर आसपास रहने वाले लोगों को, जिसके लिए हमारी किस तरह की कॉस्ट बढ़ी है। जब भी हमारा पोल्यूशन बढ़ रहा है, लोगों की जो हेल्थ है उन पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है, तो उस तरह की कॉस्ट को हम बोलते हैं सोशल कॉस्ट, क्योंकि ये कॉस्ट कौन बियर कर रहा है, सोसाइटी बियर कर रही है। तो वहाँ पर डिसइकोनॉमी ऑफ पॉल्यूशन वाली स्टेज होती है। Second point is diseconomy of high factor prices. देखिए इनपुट अवेलेबल है, ठीक है, अब आपने पूरी इंडस्ट्री का एक साथ प्रोडक्शन बढ़ा दिया, इनपुट तो चाहिए होगा। अब डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, तो ऑब्वियस है जो इनपुट अवेलेबल है उनके प्राइजेस क्या हो जाएंगे, ज़्यादा हो जाएंगे। नेक्स्ट है diseconomy of stress on infrastructure. अब क्या होता है, हमने एक कंसनट्रेटेड लोकेशन पढ़ा था ना कि सारे की सारी जो एक इंडस्ट्रीज के अंदर काम करने वाली फर्म्स होती है वो एक ही जगह बिजनेस सेटअप कर लेती हैं। जैसे IT hub की बात की थी कि जैसे IT sector है वो जनरली एक ही प्लेस पर हो गया, तो जिस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, जिस तरीके का रॉ मटेरियल चाहिए, जिस तरीके का ट्रांसपोर्ट चाहिए, वो सारी की सारी मतलब इन चीज़ों से रिलेटेड कॉस्ट इंक्रीज़ हो जाएगी, क्योंकि स्ट्रेस किसके ऊपर हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर की डिमांड बढ़ रही है, क्योंकि number of industry, number of firm working under industry is much more than expected. Next is diseconomy of increase competition. Obvious है कि जब आपने प्रोडक्शन इंक्रीज़ करोगे तो कंपटीशन भी इंक्रीज़ करेगा होगा, और जब कंपटीशन बढ़ेगा तो रॉ मटेरियल की कॉस्ट भी बढ़ेगी। तो ये था Diseconomies of Scale. एक बार मैं एक समराइज वे में आपको एक लाइन के अंदर इसका डिफरेंस बताना चाहूँगी इकोनॉमी ऑफ स्केल और Diseconomies of Scale का। इकोनॉमी ऑफ स्केल वो सिचुएशन होती है जब एक फर्म अपनी प्रोडक्शन इंक्रीज़ करती है तो प्रोडक्शन इंक्रीज़ होने के साथ साथ पर यूनिट कम कॉस्ट कम हो जाती है, that is called economy of scale. लेकिन जब एक लिमिट से लिमिट क्रॉस करके उससे कई गुना ज़्यादा कंपनी अपनी प्रोडक्शन इंक्रीज़ करती है तो प्रोडक्शन इंक्रीज़ होने के साथ साथ पर यूनिट कॉस्ट कम होने के बजाय पर यूनिट कॉस्ट बढ़ जाती है। उसके बहुत सारे रीजंस मैंने अभी आपको बताए। तो ये होता है Diseconomies of Scale. इतना क्लियर? अब टू टू मार्क्स में ना एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है जिसके बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी।
यहाँ क्वेश्चन पूछा जा सकता है भाई इकोनॉमी ऑफ स्कोप क्या है और डिस इकोनॉमी ऑफ स्कोप क्या है। तो इकोनॉमी आपको पता ही है, वर्ड हम किस लिए यूज़ कर रहे हैं, कॉस्ट को बचाने के लिए। स्कोप का मन-, मतलब क्या होता है, एक्सपेंशन, कि एरिया डाइवर्सिफिकेशन किस किस एरिया में है। तो इकोनॉमी ऑफ स्कोप क्या होता है, इकोनॉमी ऑफ स्कोप हम ये बोल देते हैं efficiency formed by variety not volume. Efficiency जो किसकी वजह से आई है, वैरायटी। कि अभी हम इकोनॉमी ऑफ स्केल की बात कर रहे थे ना, तो वहाँ पर हमारी बात हो रही थी वॉल्यूम की, हमने वॉल्यूम बढ़ाई तो पर यूनिट कॉस्ट कम हो गई। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं हमने वैरायटी बढ़ाई, पहले हम एक ही प्रोडक्ट बना रहे थे, अब हमने दो प्रोडक्ट बनाने शुरू हुए, हमारे पास वैरायटी हो गई प्रोडक्ट की, तो हमारा जो है एफिशिएंसी इंक्रीज हो रही है। इकोनॉमी ऑफ स्कोप वो सिचुएशन होती है जहाँ पर total cost of producing two or more commodity jointly is less than producing this commodity separately. मतलब अगर हम दो कमोडिटीज़ को एक साथ बनाएं तो पर यूनिट कॉस्ट कम आएगी, वहीं अगर हम ये दो कमोडिटीज़ को अलग-अलग बनाएं तो हमारी पर यूनिट कॉस्ट ज़्यादा आएगी। ये हमें क्या बता रहा है, इकोनॉमी ऑफ स्कोप। क्लियर। अब डिस इकोनॉमी ऑफ स्कोप क्या बताएगा, एक और टू मार्क्स में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, डिस इकोनॉमी ऑफ स्कोप क्या होता है। डिस इकोनॉमी ऑफ स्कोप ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर total cost of producing two or more commodity is greater than the total cost of producing single commodity. बिल्कुल अपोजिट आपका इकोनॉमी ऑफ स्कोप के। वहाँ पर है कि वहाँ पर क्या था कि अगर हम दो कमोडिटीज़ को एक साथ बनाएं तो पर यूनिट कॉस्ट कम आ रही है, किससे कम आ रही है, अगर हम उन दो कमोडिटीज़ को अलग-अलग जगह पर प्रोड्यूस कर रहे हैं। डिस इकोनॉमी ऑफ स्कोप क्या कहता है, अगर दो कमोडिटीज़ को हम एक साथ बनाएं तो हमारी पर यूनिट कॉस्ट कहीं गुना ज़्यादा आएगी जितन जब हम उन्हें अलग-अलग प्रोड्यूस करेंगे। मतलब यहाँ ये क्या कहता है कि अगर अलग-अलग आप प्रोडक्शन करते हैं तो पर यूनिट कॉस्ट कम आती है, और अगर आप मिलाकर अगर प्रोडक्शन करते हैं दो प्रोडक्ट्स की एक साथ तो आपकी जो ओवरऑल कॉस्ट है वो कई गुना ज़्यादा आती है। तो ये था difference between the economy of scope and diseconomy of scope. इसके साथ ये टॉपिक यहाँ ख़त्म। Still you have any doubt then you can ask your doubt by putting your question in comment box. Thank you so much for the class.